Hello student, स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक Class 9 के लिए वर्कशीट नंबर 40। तो हमेशा की तरह ये वाली वर्कशीट भी मैंने दोनों ही भाषाओं में समझाई है ताकि इंग्लिश और हिंदी मीडियम के दोनों बच-, दोनों तरह के बच्चे इसको आसानी से समझ सकें। लेकिन वीडियो जो मैंने बनाई है वो हिंदी मीडियम की वर्कशीट लेकर ही बनाई है, क्योंकि हिंदी मीडियम के बच्चों की संख्या ज़्यादा है हमारे सरकारी स्कूलों में। लेकिन मैंने बोला दोनों लैंग्वेज में है ताकि दोनों भाषाओं के बच्चे इसको समझ सकें। आइए देखते हैं इस वर्कशीट का सॉल्यूशन। देखिए स्टूडेंट्स, ये है हमारी वर्कशीट नंबर 40, Class 9। क्या टॉपिक है इसका? इसका टॉपिक है घनाभ और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी क्यूबॉइड और क्यूब का सरफेस एरिया। तो सरफेस एरिया कैसे निकालते हैं, कैसे फार्मूला ये डेवलप होता है, ये हम सीखेंगे। पिछली वर्कशीट में हमने क्यूब और क्यूबॉइड को पहचानना सीखा था, दोनों में क्या फ़र्क होता है एक बार फिर रिवाइज करा देता हूँ। क्यूबॉइड जिसमें लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट तीनों अलग-अलग होती हैं यानी घनाभ, और घन यानी क्यूब जिसमें लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीनों सेम होती है। उसके एग्जाम्पल्स भी मैंने आपको दिखाए थे। आइए अब इसका टोटल सरफेस एरिया यानी संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ये बनाते हैं हम, कैसे बनता है। आइए देखो, ये आपको फिगर दिखाई दे रहा होगा आपको इसमें, ठीक है। इस फिगर में मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे कैसे ये बनता है। तो देखो, ये जो बॉक्स बना हुआ है, इन्होंने बॉक्स को खोल के इस टाइप से बना के <clears throat> कर दिया है। ये पूरा बॉक्स था, बॉक्स को खोल के ये फिगर बनाया हुआ है। देखो, मान लो ये वाली, ये तुम्हारे क्या है, ये, ये तुम्हारा एल है, ठीक है, this is L यानी लेंथ, और ये वाली साइड क्या है, ब्रेड्थ है, और ये वाली साइड क्या है, हाइट, ठीक है। ये तीनों साइड हो गई। अब देखो ये एल है तो इसके सामने वाली भी एल होगी, और इधर इसके सामने वाली भी क्या होगी हमारे पास, ब्रेड्थ होगी। तो एक रेक्टेंगल तो ये बन गई, कौन सी, ये वाली जो मैं कलर कर दी है, और एक रेक्टेंगल बिल्कुल इसके सामने वाली, यानी ये, ये अगर ये छत है तो ये फर्श हो जाएगा, इसके एक इसके सामने वाली बन गई। तो अगर ऊपर वाली रेक्टेंगल का मैं एरिया निकालूं, सिर्फ ऊपर वाले रेक्टेंगल, या पृष्ठ का मतलब होता है यानी प्लेन सरफेस का मतलब होता है ये जो सरफेस हमें दिखाई दे रही है जो मैंने कलर कर दी है, अगर इसका मैं एरिया निकालूं तो ये तो सबको पता है क्या होता है, एल इंटू बी, लेंथ पता है इसकी, ब्रेड्थ पता है, और जो इसका एरिया है वही बिल्कुल इसके अपोजिट वाले का होगा, यानी अगर ये छत है तो फर्श वाले का भी एरिया इतना ही होगा, तो L B plus L B two L B हो गया ये, ठीक है। अब इसी टाइप से ध्यान रखना ये हो गया टू एल बी, ठीक है। अब इसी टाइप से हम दूसरी वाली साइड का भी बना सकते हैं। दूसरी वाली साइड का कैसे बनाएंगे, ये देखो, ये तुम्हें बताता हूँ मैं कौन सी वाली साइड का। ये क्या थी हमारे पास, एच बनाई थी ना ये हमने, और ये साइड क्या थी, ये एल थी। तो इसके सामने वाली ये भी एल हो जाएगी और इसके सामने वाली ये एच हो जाएगी। तो अब ये जो मैं कलर कर रहा हूँ ये, तो इस वाली रेक्टेंगल का एरिया क्या हो जाएगा, एल एच, और इसके अपोजिट कौन सी है, वो ये वाली है जो अंदर अंदर उधर आ रही है, ठीक है ना। इसके सामने वाली उसका भी एल एच होएगा, तो क्या बन गया, टू एल एच। देखो इसमें छः पृष्ठ होते हैं, ये हमने पिछली वीडियो में सीख लिया था। छः में से चार का हमने एरिया निकाल दिया, दो का क्या आया टू एल बी और दो का क्या आया टू एल एच। चलो बाकी दो बचती हैं, उनका भी हम देखते हैं कैसे निकलता है। आइए अब कौन कौन सी बच गई, ए ये वाली और ये, ये क्या था हमारा बी और ये क्या था एच, तो ये भी एच हो गया इधर वाला और ये सामने वाला बी। तो इस वाले रेक्टेंगल का एरिया क्या आ गया बी एच, और इसके अपोजिट कौन सा है, वो ये वाला है, ठीक है। तो इन दोनों का और इन दोनों का क्या आ गया बी एच, तो इसका बन गया टू बी एच, ठीक है। तो अब देखो हमने तीन <clears throat> इसके क्या क्या एरिया निकाले हैं, एक तो टू एल बी निकाला है, एक टू एच एल निकाला था, एक टू बी एच निकाला है, ये निकाले हमने सारे। इनमें से टू कॉमन ले लो तो L B plus H L या बी एच, इनमें से हम किसी को भी आगे पीछे लिख, लिख सकते हैं। तो ये फार्मूला बन गया हमारा टोटल सरफेस एरिया, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल किसका, क्यूबॉइड का, ठीक है। तो इस तरह से हम इसका total surface area find out कर सकते हैं। अब इसी में मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, अगर मान लो इसी में हम देखते हैं, इसी में हम ये देखते हैं कि ये ऊपर वाली जो छत है ये इसको हटा दो, और जो नीचे वाला ये फर्श है ये इसको अगर हम हटा दें तो बाकी क्या बच गई, चार दीवार, ठीक है। और इन ये जो हम हटा रहे हैं इनका एरिया क्या होता था, L B L B two L B. तो फार्मूला भी हमने क्या सीखा है, हमने सीखा है, हमने जो अभी ऊपर सीखा है two L B plus two H L plus two B H, ये सीखा था हमने। अगर इस पूरे में से मैं फर्श का और छत का हटा दूं, यानी ये वाली चीज़ें हटा दूं, यही थी तो दोनों की, तो हमारे पास ये एरिया बचता है इधर वाला बचा हुआ। अगर इसमें से मैं टू कॉमन ले लेता हूँ तो टू कॉमन ले लूँ, और क्या कॉमन आ रहा है, एच भी कॉमन आ रहा है, तो अंदर क्या बच गया, एल प्लस बी, और बाहर यहाँ पर हमने एच ले लिया। तो इस फार्मूले को हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं और इसको हम बोलते हैं एरिया ऑफ फोर वाल्स या पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। पार्श्व का मतलब जो चार दीवारी हमें दिख रही हैं उनका क्षेत्रफल, इसमें छत और फर्श शामिल नहीं है, ठीक है। तो यही आपको यहाँ पर समझाया हुआ है, देखो जरा, यही बताया हुआ हमें। ये देखो, ये तो हमारा टोटल सरफेस एरिया है, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल बोल रहे हैं जिसको, और ये हमारा पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल या चार दीवारी का क्षेत्रफल, इसमें से अगर कॉमन ले लेते हैं तो ये फार्मूला हमारा बनता है। अब इसी से हमारा घन का यानी क्यूब का, क्यूब का कैसे बन जाएगा? क्यूब में तो एल बी एच तीनों वैल्यू सेम होती हैं। देखो यहाँ सब जगह हम देखो पहले इस वाले को लेके चलते हैं, टू, ये क्या है, L B, L B, B तो होता ही नहीं इसमें, एल इंटू एल, ये भी एल स्क्वायर हो गया। दूसरे वाला इस बी एच को भी एल एल रख, इन दोनों को भी एल एल रख देंगे तो ये भी एल स्क्वायर हो गया, और ये तीसरे वाला भी एल स्क्वायर हो गया। तो अंदर क्या हो गया, थ्री एल स्क्वायर, ठीक है ना। तो two L square L square L square आया था हमारे पास, तो अंदर हो गया हमारे पास थ्री एल स्क्वायर। तो क्या बन गया ये सिक्स एल स्क्वायर। यानी ये जो वैल्यू हमारी किसके लिए थी, क्यूबॉइड के लिए थी। अगर ये क्यूब हो जाएगा तो क्यूब के लिए हमारी वैल्यू बन जाएगी सिक्स एल स्क्वायर। नीचे अभी देखो समझाया भी हुआ है वर्कशीट में, बताता हूँ मैं आपको अभी। इसी टाइप से, इसी टाइप से जो फोर वॉल्स का है इसको भी हम कर सकते हैं। देखो ये क्या है, टू एच, एच तो होता ही नहीं है, मतलब एल ही होता है सब कुछ, अंदर भी एल प्लस एल, तो ये टू एल और अंदर भी ब्रैकेट में टू एल हो गया। टू एल को टू एल से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फोर एल स्क्वायर, ठीक है। तो उसका फार्मूला फोर वॉल्स का क्या बन जाएगा, फोर एल स्क्वायर। ये देखो नीचे ये सिखा भी रखा है हमें, एल के बजाय इन्होंने ए यूज कर रखा है। तो हमारा क्या आया था सिक्स एल स्क्वायर, इन्होंने क्या ले लिया, इन्होंने ले लिया सिक्स ए स्क्वायर, क्योंकि ये साइड मान के चले हैं ए एल की बजाय, ठीक है। और हमारा ये फोर एल स्क्वायर आया था, इनका आ गया फोर ए स्क्वायर, क्योंकि एल को इन्होंने ए माना है, सिर्फ फ़र्क इतना ही है। तो ये हमारे फार्मूले डेवलप हो गए। अब आइए हम क्वेश्चन करते हैं। देखो क्या है हमारा क्वेश्चन वन, कहता एक रूम है हमारे पास जिसकी एल बी एच दे रखी है, यानी लेंथ ब्रेड्थ और हाइट उस रूम की हमें दे रखी है। तो कहता तो रूम का टोटल सरफेस एरिया यानी संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो निकाल लो, कैसे निकालेंगे, फार्मूले में रख के। क्या है फार्मूला, ये रहा, एल बी एच की वैल्यू हमें दे रखी है, तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल या टोटल सरफेस एरिया निकाल दिया। एल की वैल्यू क्या है फाइव, बी की वैल्यू क्या है फोर और एच की वैल्यू क्या है थ्री। तो एल बी एच ये हमारे पास थे, एल फाइव, बी हमारे पास फोर, ये गिवन है क्वेश्चन में ही, और एच हमारे पास था थ्री। तो इस फार्मूले में एल बी एच की हमने वैल्यू रखी, फाइव फोर जा क्या हो गया ट्वेंटी, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये फिफ्टीन, ओ, फिफ्टीन। तो इनको सबको ऐड करोगे तो देखो ये क्या आ गया यहाँ पे, टू इंटू में फोर्टी सेवन, ठीक है, इधर आ गया और ये हमारे पास आंसर आ गया इतने मीटर स्क्वायर, क्योंकि ये एरिया है तो एरिया हमेशा metre square, centimetre square, kilometre square इनमें ही हमारा आएगा, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखना आप लोग। नाउ और क्या निकालना है, कहता है ये तो हमने निकाल लिया, और कहता है कि सात रुपये पचास पैसे के रेट से, ये जो सात रुपये पचास पैसे का रेट है, इस रेट से कमरे की दीवार यानी चारों दीवार और छत पर सफ़ेदी करवाओ। तो कमरे की जो चारों दीवार था उसका फार्मूला क्या था, वो था हमारे पास two H L plus B. तो चार दीवार तो ये हो गई, और छत और फर्श का क्या होता था, खाली छत की बात हो रही है, फर्श पे कोई नहीं करवाता। छत का क्या होता था, एल बी, अभी मैंने समझाया था। तो ये फार्मूला हमारा यूज होगा। तो पहले इसका एरिया निकालेंगे इस फेर, इस फार्मूले की हेल्प से, और फिर उसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, सात रुपये पचास पैसे से, ताकि हमारा खर्च निकल जाए। देखो यहाँ पर एक कर रखा है इन्होंने, करके दिखाया भी हुआ है, देखिए ये रहा। तो ये हमारा फार्मूला था किसका, चार दीवारे का, प्लस ये छत का हो गया। अब एल बी एच की तुम्हें वैल्यूज पता है, बी एच की वैल्यू ये रख दी, यहाँ पे एच एल की वैल्यू रख दी, ये एल बी की वैल्यू रख दी, इनको सोल्व करा, ये आ गया, ठीक है। इधर से ये वैल्यू आ गई, ट्वेंटी सेवन हो गया ब्रैकेट के अंदर, बाहर टू है ही, इधर ये ट्वेंटी था ही, फिर fifty four plus twenty, fifty four plus twenty क्या हो गया, सेवेंटी फोर मीटर स्क्वायर, यानी ये वो एरिया आ गया जहाँ पर आपको सफ़ेदी या वाइट वॉश करानी है। तो एक वर्ग मीटर का खर्च उन्होंने दे रखा है साढ़े सात रुपये, तो सेवेंटी फोर वर्ग मीटर का खर्च हमें निकालना है, साढ़े सात रुपये से इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये आ गया फाइव हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़। चलिए अब दूसरा जो एग्जाम्पल दे रखा है इन्होंने क्यूब के ऊपर, उसको भी देखते हैं। क्या कहता है, एक क्यूब दे रखा है, यानी एक क्यूब, क्यूबा <clears throat> क्यूब टाइप की एक हमारी टंकी है, जो पानी की टंकियां होती हैं छतों पर। ये तो अभी काली काली तो आपको अभी दिखाई देने लगी है, पहले लोग बाग क्या है ईंट से बनवाते थे और वो क्यूब या क्यूबॉइड टाइप की ही होती थी। तो कैसा क्यूब है, उसकी एवरी साइड क्या है वन पॉइंट फाइव मीटर, यानी यहाँ ए की वैल्यू, अगर तुम्हारे जो वर्कशीट में फार्मूला दे रखा है उसके अकॉर्डिंग अगर हम लेके चलते हैं, ए ए की वैल्यू दे रखी है one point five, one point five metre. तो कहता है इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल तथा पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टोटल सरफेस एरिया और area of four walls find out कर दिए। तो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता था, सिक्स ए स्क्वायर। तो देखो ये दे रखा मैं, थोड़ा सा ऊपर चला गया है, इसको नीचे लाता हूँ मैं, ये आ गया, ये सिक्स ए स्क्वायर फार्मूला था। सिक्स ए स्क्वायर का मतलब है ए इंटू ए, तो वन पॉइंट फाइव थी इसकी value, one point five, one point five, ठीक है। अब इनको क्या करा, 1.5, 1.5 और 6 तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लिया, हमारा आ गया 13.5 मीटर स्क्वायर, ठीक है। मल्टीप्लाई करना अब आपको आता है, अब नाइन्थ क्लास में हो। और ऐसे ही पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल या एरिया ऑफ फोर वाल्स वो होता था फोर ए स्क्वायर, ऊपर और नीचे वाले में सिर्फ इतना डिफरेंस है, वहाँ सिक्स से मल्टीप्लाई हुआ है, यहाँ फोर से। अब इसको दोबारा करा तो ये आ गया हमारे पास नाइन मीटर स्क्वायर। इसको सेंटीमीटर में इन्होंने कन्वर्ट कर दिया, दो बार मीटर है ना, इसका मतलब है nine metre into nine metre. तो पहले वाले को भी, इसको भी सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे 900 सेंटीमीटर, और इसको भी, ठीक है, sorry nine metre into nine metre नहीं है, ये नाइन मीटर इंटू मीटर है, तो nine metre nine hundred metre हो गया, वन मीटर ये सिर्फ हंड्रेड मीटर हो गया। तो नाइन हंड्रेड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन्टी थाउजेंड हमारे पास सेंटीमीटर स्क्वायर ये आ गया। इन्होंने कन्वर्ट कर रखा है। कन्वर्ट क्यों करा है, क्योंकि क्वेश्चन देखो क्या कहता है, कहता है यदि इसके चारों बाहरी पृष्ठ पे, चारों बाहरी पृष्ठ पे किस पे, चारों दीवारों पर 25 सेंटीमीटर भुजा वाली वर्गाकार टाइलें लगाई जाती हैं तो कितनी टाइलों की ज़रूरत होगी। देखो चार दीवारों का क्षेत्रफल तो हमने निकाल लिया, कितना आया नाइन्टी थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। अब सेंटीमीटर में क्यों निकाला, क्योंकि बाहर जो टाइल लग रही है उसकी साइड सेंटीमीटर में है। तो एक टाइल का एरिया हम निकाल, ये तो हमारी चारों दीवार का क्षेत्रफल आ गया। अगर हम एक टाइल का क्षेत्रफल निकालें, और टाइल कैसी है, वर्गाकार, वर्गाकार यानी 25 गुणा 25 उसका एरिया हो जाएगा, तो 625 आ गई। ये एक टाइल का एरिया है। टोटल चारों दीवारों का एरिया हमारा ये है यहाँ पर नाइन्टी थाउजेंड। तो नाइन्टी थाउजेंड को अगर 625 से डिवाइड कर दें, यानी एक टाइल के एरिया से हम डिवाइड कर दें, तो टोटल नंबर ऑफ टाइल्स हमारे पास फाइंड आउट हो जाएगी। तो ये कर रखा है इन्होंने, टोटल नंबर ऑफ टाइल्स निकाल रखे हैं, कैसे, नाइन्टी थाउजेंड को सिक्स ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करके, ठीक है, इस टाइप से आ गई। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, बस अब नेक्स्ट तो अपने स्वयं प्रयास कीजिए। ये दो क्वेश्चन दे रखे हैं, इनके मैं आपको हिंट दे देता हूँ, करने आपको अपने आप ही हैं। देखो पहला क्वेश्चन है, <clears throat> एक घनाकार डिब्बा, घनाकार यानी क्यूब जैसा, उसकी साइड दे रखी है हमें टेन सेंटीमीटर यानी कि ए दे रखा है। और एक दूसरा डिब्बा है वो क्यूबॉइड है, उसके एल बी एच दे रखे हैं हमें ये रे, ठीक है। जो क्यूब है उसका भी दे रखा है और जो क्यूबॉइड वाला डिब्बा है उसके भी दे रखा है। तो कैसा, किस डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है और कितना, यानी दोनों का तुम्हें four area of four walls find out करना है, पार्श्व पृष्ठ, ठीक है। तो, अ, तो घनाभ जो होता है, घनाभ यानी क्यूब, उसका क्या होता है फोर ए स्क्वायर, तो उसका तो इस फार्मूले से निकल जाएगा। और ए की वैल्यू यहाँ पर टेन है, और दूसरा एल बी एच हमारे को दे ही रखा है, ये एल है, ये बी है और ये इसके नीचे एच है। तो इसका फार्मूला क्या होता है, टू एल प्लस बी और बाहर एच। तो एल बी एच की वैल्यू यहाँ रख देना, यहाँ से क्यूबॉइड वाले का आ जाएगा, घनाभाकार का आ जाएगा, फिर देख लेना किसका ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है, घटा देना। इसी टाइप से क्या था, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टोटल सरफेस एरिया भी निकालना दोनों का। टोटल सरफेस एरिया इसका कितना होता था, सिक्स ए स्क्वायर, इसका क्या होता था formula, L B plus B H plus H L. तो दोनों का अलग अलग निकाल लो, फिर इसमें देख लो किसका कितना कम है। ऊपर वाले में तो ये बताना ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा वाले में से कम घट घटा देना, और कह रहा किसका कम है और कितना कम है ये भी घटा के ही निकल जाएगा। तो इजी था पहला क्वेश्चन। अब देखो सेकंड क्वेश्चन क्या था, एक कमरा है, कमरे की एल बी एच दे रखी है, यानी कमरा कैसा हो गया, घना घनाभाकार, घनाभाकार मतलब क्यूबॉइडल। तो कमरे का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करो, निकाल लोगे total surface area two into L B plus B H plus H L, इस टाइप से निकल जाएगा। कहता है पाँच रुपये की दर से कमरे की दीवार और छत को सफ़ेदी कराने का खर्च ज्ञात करो। तो बिल्कुल कैसा क्वेश्चन है, एग्जाम्पल नंबर वन जैसा ही तो है, उसमें भी तो यही काम कर रखा हमने, सेम टू सेम ये एग्जाम्पल वन है। इस क्वेश्चन को आप अपने आप करोगे तो उम्मीद करता हूँ आज आपको क्यूब और क्यूबॉइड का जो आपने टोटल सरफेस एरिया और एरिया ऑफ फोर वाल्स आज आपने निकालने सीखा है, उसके ऊपर बेस जो क्वेश्चन दे रखे हैं वो सीखे हैं, ये आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो अब आपको क्या करना है, ये ट्राई और सेल्फ वाले जो क्वेश्चन हैं कितने हैं, दो हैं, इन दोनों को अपने कॉपी में करना है और उसकी अच्छी सी साफ सी फ़ोटो खींचकर अपने अपने टीचर को भेजनी है ताकि वो इसको चेक कर सकें। धन्यवाद।